नमस्कार जैहिंद, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ओनलाइन स्टूड टागर वितालोप में मैयार कुमार, उम्मीद करता होगी आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्त होंगे, बढ़िया होंगे, पढ़ाई लिखाई को अच्छे तरीके होता है, आप देखिए बिहार आज में एक बड़ी सिक्षक भरती की सफलता के बाद तुरं छात्राओं के लिए छात्रों के लिए एक नया त्योहार, एक नया प्रियोजन, उनके जीवन को बिलकुल मंगल में कर देने वाला एक नया प्रियास बिहार सिक्षक भरती 2.0 के आपके समक्ष है, जहां पर जूनियर्स लेकर के मादमिक, उस तर मादमिक में बहुत सारी, बहुत सारी सीटों पर विग्यापन आ चुका है, आपको पता कि परिक्षा बहुत जल्दी होने वाली है, और इसी प्रियास में हम सभी लोगों ने आपके लिए बिलकुल निसु हम से बन पड़े, वो हम आपको देने का प्रियास करेंगे, साथियों कहा गया है कि मंजिल मिले ना मिले ये अलग बात है, और हम कोशिस भी न करें ये गलत बात है, तो हमारे पास जो भी संसाधन होंगे, हम उनका इस्तेमाल करते हुए, उनका प्रियोग करते हुए 100% आप पर अपना सब कुछ देने का प्रियास करेंगे, ताकि परिक्षा में वह आपके लिए बहुत कारगर हो, तो देखो सामाने विज्ञान विशे में परहता हुँ, जिसके करम में आज मैं आप लोगों से बात करूँगा, और असाइन विज्ञान का एक महत्पुन टॉपिक ह इसको हम कहते हैं, पॉलीमर, पॉलीमर टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वहां से बहुत सारे कोश्चन बनते हैं, जनरली हम लोग उस टॉपिक को बहुत कम पढ़ पाते हैं, लेकिन आज की इस क्लास में मैं आप सभी को पॉलीमर की बात करूँगा, तुकि बहुलक या पॉलीमर, अगर इसके सादिक अर्थ की बात करूँ मैं, तो देखो ब्रम्हांड में, जो भी वस्तु में हैं, सभी वस्तु का कोई ले कोई इकाई भाग होता है, यूनिट पार्ट होता है, और इकाई भाग मिल करके, एक बड़े भाग का निरमार कर देते हैं जैसे कि हमारा सरीर देखिए, छोटी-छोटी अत्यम्त इकाईयों से बना हुआ, जिसको कोई का कहते हैं, कोई का मिल करके, एक उच मतलब सरीर का निरमार कर देता है, अड़ों से मिल कर परमारू बन जाते हैं, इसी प्रकार देखिए, जब बहुत सारे एक लग, मोनोमर ज प्रक्रिया के माध्यम से, आज हमारे जीवन में, प्रियोग होने वाले इस प्लास्टिक्स, या फाइबर, रैक्सीन, टेरी कॉट, टेरी वूल, तमाम प्रकार की आसी वस्तु में, जिनका हम इस्तेमाल ध्रणले से कर रहे हैं, और बहुत खुला कर रहे हैं, आग समझिए जो प्लास्टिक बन रही है, जो रैसे बन रहे हैं, वो सभी बहुलक के माध्यम से बन रहे हैं, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी, आज रबर देखिए हम लोग अपने जीवन में कहां इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, साथ इस टॉपिक पर मैं आप से भाचित करूँ अब जिसे एकलक यहां पर आपके सामें देखे लिखा गया है, आखिर यह एकलक का मतलब क्या होता है, देखो यहां पर दो सब्द साथियों, यहां पर एक सब्द क्या है, मतलब मोनो मर में, एक सब्द देखिए मोनो है, और एक सब्द यहां पर देखिए क्या है, मर है, सा मतलब किसी पदार्त का जो इकाई भाग होता है कोई भी पदार्त होगा। उस पदार्त में जो इकाई भाग होता है। उसी इकाई भाग को हम यहाँ पर एकलक कहते हैं और इकाई भाग से मिलकर के फिर दोस्तों क्या बनता है देखिए बहुलक बन जाता है यहाँ देखे लिखा गया बहुलक अब यह बहुलक क्या होगा पॉली मर इसे कहते हैं दो सब्द यहां पर देखिए पहला पॉली है और अगला सब्द इसका मर है तो पॉली और मर यहां पर पॉली का मतलब क्या होगा पॉली मतलब होता है मल्टिपल तो पॉली मतलब होता है मल्टिपल और मर मतलब होता है साथ यो यूनिट अब मल्टिपुल का मतलब होता है अनेक यानि कि अनेक इकाई से मिलकर जो बना हुआ है अनेक इकाईयों से मिलकर जो बना हुआ है उस पदार्थ को हम यहाँ पर क्या कहते हैं पॉलीमर कहते है यानि ऐसा पदार जो अनिको एकाई मिलकर बना हुआ है उसे हम कहेंगे पॉलीमर आखिसे बनता है तो यह पर देखे कहते हैं कि जब बड़ी संख्या में जब बड़ी संख्या में छोटे छोटे अडु मिल करके उच अडुभार का एक बड़ा योगिक बनाते हैं इस नए बने योगिक को बहुलक कहते हैं और जिस प्रक्रिया से इस योगिक का निर्मार हुआ उस प्रक्रिया को बह यह होती है कि जब एकलक से बहुलक बनते हैं या जब एकलकों से बहुलक बनते हैं तो उच ताप और उच दावकी आवशकता भी होती है यह भी पॉइंट आपको याद रखना पड़ेगा तो जैसे यहां में अगर परिभासित करूंगा तो सबसे पहली बात आप जान लीज कि सबसे पहले जोन्स बरजीलियस नामक बैग्यानिक ने इस बहुलकी करण का सब्द का इस्तेमाल किया था है इन्होंने कहा था कि जब बड़ी संख्या में बड़ी संख्या में छोटे अरू छोटे अरू मिलकर उच्छ दाब वा उच्छ ताप पर पर बड़ा अरू भार का अरू भार का भार का एक अरू बनाते हैं तो इस नए बने अरू को इस नए बने अरू को बहुलक क्या कहेंगे बहुलक तथा इस प्रक्रिया को जो प्रक्रिया यहां पर हो रही है इस प्रक्रिया को बहुलक करण कहते हैं इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं बहुलक की करण कहते हैं प्रक्रिया यहां पर आप ने देखा कि किस प्रक्रिया चोटे जब अरू मिलते हैं तो यह उच अरू भार का एक सात्यूं बड़ा योगी बनाते हैं तो इस येद क्या जाट इटीओं मोनोमर है वह सारे मोनोमर्स हैं मतलब यह एकलख है जो बहु सारे एकलख होते हैं यह क्या करेंगे यह फ्етрा पर हैं तेम्प्रिचर पर इस रह apologize होगा उच दाव पर और कहेंगे उच ताप पर उच दाव और उच ताप पर क्या करेंगे ये ये बहु सारे मोनोमर मिल करके एक पॉलीमर अर्थात बहुलक का निर्मार करेंगे एक पॉलीमर यानि बहुलक का निर्मार करेंगे और इसी प्रक्रिया को हम कहते हैं इस प्रक्रिया को हम कहते हैं बहुलकी करन और ध्यानक ना आप सभी लोग इस बहुलकी करन की प्रक्रिया में है ना इसी को हम कहते हैं बहुलकी करन पॉलीमराईजेशन और इस प्रक्रिया के द्वारा आप जानते रहना साथ ये इसी प्रक्रिया से कहेंगे इस प्रक्रिया द्वारा प्रक्रिया द्वारा क्या क्या बनता है आप खुछ से सोचिए कि या कि इससे क्या बनता है तो इससे बनता है संसलेसित प्लास्टिक, संसलेसित यानि कि सिंथेटिक प्लास्टिक, तो इससे बनता है सिंथेटिक प्लास्टिक, और इसी प्रक्रिया से, साथियों इसी प्रक्रिया से हम क्या बनाते हैं, संसलेसित रेशा, तो इसी प्रक्रिया से संसलेसित रेशा भी बन इसी प्रक्रिया से सांसलेसित रबर बनता है रबर रबर बनाते हैं इन सब प्रक्रिया के माध्यम से देखिए इनका निर्मार होता है तो यही देखिए क्रिया क्या है इसी को हम कहते हैं बहुलकी करम बहुत इजी है समझ गए आप सभी लोग लेकिन अब देखिए हम आगे बढ़ेंगे और जहां से प्रस्तम हमारे बनते हैं उसकी बात करेंगे जंदली हमारे दैनिक जीवन में अगर आप देखेंगे सुबह से लेकर के साम तक कि अपने जीवन में हम सबसे जादा इस्तेमाल क्या करते हैं इंवलक जयाए जयसे कि synthetic प्लास्टिक synthetic fyber synthetic rubber अगर आप देखेंगे आपके कपड़े से पर मेरे पास है और उपर से नीचे तक जो भी मेरे हाथ जो भी मेरे पास है और तमान में यह सभी क्या है या तो प्लास्टिक है या तो रेसा है या रभर है तो मतलब हम इसके द्वारा घीरे हुए हैं, आईए, डिस्कस करते हैं आगे, यहां देखिए हम साथियों बात करेंगे प्लास्टिक के बारे में, यूं कहें कि हम लोगों ने इनको अपना लिया है, इसको अपना लिया है, और यह यूं कहें कि इसने क्या किया हमारे जीवन म हम तो 200 साल तक नहीं सड़ती है, लेकिन अगर जलादे इसको तिसके निकलने वाले धूए से पॉलिशन जादा होता है, तो हमें पता कि हमारे लिए जहर है यह, लेकिन तब भी हमारी मजबूरी हम इसका इसका इस्तेमाल करते हैं, हम सब बताएंगे आपको कैसे इसका इसक प्लास्टिक की बात करूंगा, प्लास्टिक अखिर होता क्या है, सबसे पहले लियो बैकलेंड साहब ने क्या किया था, प्लास्टिक नाम का सब्द दिया था, लियो बैकलेंड, तो सबसे पहले प्लास्टिक सब्द की जो देन, इनकी देन है, इन्होंने कहा था कि आदुन किमर का सब्से ज़दा इस्तिमाल करते तो वा ऺख पुल. क्यों कि भूफ सारे असंत्रितत हाइड्रोकार्बन जुँछ मतलक भूफ से असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन जो होते हैं उनके बखूलक से बनता है. और कहते हैं, स्वता अप घटित ना होने वाला बहुलक है, इसका मतलब यह है कि स्वयम से यह नस्ट नहीं होता है, तो स्वयम से नस्ट ना होने वाला बहुलक है, यह अपने आप खतम नहीं होता है, बायो डिगरेबल नहीं होता है, जैसे माल लिजिए अन्ने फाइबर होते हैं, तो हो जाते हैं, सरलोज हो अब यहां बात करेंगे सबसे पहले हम synthetic plastic की तो plastic का सब्द दिया था Leo Blackland ने लेकिन यहां जो synthetic plastic है संसलेशित plastic की खोज Alexander Parks ने की तो सबसे पहले यही वो वैग्यानिक थे जिरोंने plastic की खोज करी थी जो synthetic plastic थी और इनके अनुसाद जो plastic होती है वो दो प्रकार की होती है अच्छा इन दोनों plastic में different क्या है यहां आपको हम different बताएंगे इन में क्या-क्या अंतर होता है इन में क्या-क्या different होता है दोनों plastic में जैसे अभी आप देखिए कुछ ऐसी plastic इसमें आपको दिखाई देंगी जिनको अगर हम गरम करें तो वो मुलायम हो जाएंगी जैसे इनमें जितनी plastic आपको दिखरी है चाहिए polythin दिखरी है आपको यह है या सात्यों यह सब है अगर इनको हम गरम करेंगे तो यह मुलायम हो जाती है तो ऐसी plastic जिनको गरम करने पर वो मुलायम हो जाएं तो उन्हें हम पुना दुसरे आकार में ड़ाल सकते हैं ऐसे प्लास्टिक को हम थर्मो प्लास्टिक कहते हैं यानि ऐसे प्लास्टिक जो गरम करने पर मुलायम हो जाएं और जब वो मुलायम हो जाएंगे तो मन्चाहा उनको आकार हम दे पाएंगे तो ऐसे प्लास्टिक को थर्मो प्लास्टिक नाम दिया गया है लेकिन ऐसे प्लास प्लास्टिक होते हैं, ऐसे प्लास्टिक को हम नाम देते हैं थर्मो सेटिंग प्लास्टिक, आपने अपने घर में जो स्विच बोर्ड है, उसको देखा होगा, जब स्विच बोर्ड में आग लगती है, तो वो पिघल करके मुलायम नहीं होता, बलकि बिल्कुल टाइट हो ज जाते हैं और उन्हें इच्छा दूसार अलग अलग रूपों में हम ढाल सकते हैं वही थर्मो प्लास्टिक होते हैं अब जैसे यहाँ पर थर्मो प्लास्टिक में कुछ ऐसे उदाहरन है जिनके विश्यम जानकारी होना जरूरी है जिसे पहला पॉलिथीन दिया है अब पॉल पॉलिथीन का रूप है साथी जो पॉलिथीन होता है वो एथिलीन का बहुलक है मतलब एथिलीन से मिल करके बहु सारे जब एथिलीन मिलते हैं तो बहु सारे एथिलीन के मिलने से पॉलिथीन बनता है तो पॉलिथीन एथिलीन का जटिल बहुलक होता है अब देखो पॉलि मतलब बहुत सारी चीजें हम प्लास्टिक से हाँ बनती है तो इसको आप जानते हो यहाँ पर यह कोश्चन बन सकता कि तो आप कहहेंगे एथि नान का बहु लक्ष है इस पाणे सब्सक्राइब आपने देख ओगा आप इसको इसके देखते होंगे आप g जानते होंगे तो इसको आप देखा होगा ये क्या होता है जिसको आप यहाँ पर देख रहे हो यह यह बना होता है पॉलिस्टाइरीन का, अब जो पॉलिस्टाइरीन है, पॉलिस्टाइरीन का होता है, इस्टाइरीन का उच्च बहुलक है, तो बहु सारे स्टाइरीन जब मिलते हैं, तो इनके मिलने से बनता है, पॉलिस्टाइरीन, नाम का है पॉलिस्टाइरीन, तो इससे बनता है, पॉलि को में बनते हैं डिब्बा बंता साती कंघिया बनती है इस से देखो कंघिया वगएरा भी बनती है बड़ा हल्का होता है आगे दिया पॉली विनायल क्लोराइड जिसको हम Pbc कहते हैं Pbc must my pra करते तारों को वे अच्छनीं PVC से बनता है, इसके अलावा। इसको हम कहते हैं polyvinyl chloride। यह ege vanyc chloride का उच्छ भहुलक है किसका, यह साथ यह novinyl chloride का उच्छ भहुलक होता है यहाले कि भुष सारे benyc chloride मिल करके यहां पर polyvinyc chloride पाइड का विर्मार करते हैं, इसको हम नाम देते हैं PVC, तो इसको हम PVC कहते हैं, इसके बारे में जानते रही है, तो यह नाम इसका PVC है, तो अब इस PVC से क्या बनता है, ठीक है न, तो आप यहां देखी जो पाइप, यह वाली चाहिए करने वाली पाइप होती है, यहां जो हम ल होती है इसके लोगा रीकार्ट बैड है रेंकोद खिल ना बालती और ढ़िबा रेंकोर जो हम पहनते हैं वह भी पी यसी की बनी होती है यह भी आपको जानकारी होनी चाहिए यह cantate you believe पढ़ना वर्षक है तो जैसे यहां पर आप सभी लोग देखे ध्याल से यहां पर दिया हुआ है पॉली प्रापिलिन यहां यह क्या होता है तो प्रापिलिन का उच्छ बहुलक होता है यह क्या होता है यह प्रापिलिन का उच्छ बहुलक होता है और अगर हम बात करें भाई दिखो जो मोटर गारियां होती है या फिर कोई कारवगरा होती है तो जो उनकी सीट पर जोन की सीट पर जोन की सीट पर साती जोन का आवरन होता है वह कैसे बनता है तो वह बनता है इसी पॉली प्रापुलिन से इसी से टेप बनता है टेप जानते हो आप नदो यह यह टेप साती इसी से देखिए और गद्यों का आउनर बंद रस्तिया बनती है पाइप और साथ यह इसी से टेप बनता है इसको बोलते है तो सेलो टेप किस से बनता देखिए यहां बनता है इसी polypropylene से अब इसके अलावा देखें आगे क्या है आगे टेफलावन है तो हम लोग टेफलावन के बारे में खूब परते हैं कि जो ना चिपकने वाले बरतन होते हैं नॉन इस्टिक इूटेंसिल होते हैं वो कैसे आखिर बनते हैं जितने भी ना चिपकने वाले बरतन हैं उन्हें सभी का निर्माट टेफलान के द्वारा किया जाता है अब टेफलान क्या होगा यह ट्राइफL economist का उस्ध भुलक होता है मतलगief ट्राइफ लूर एतलिन के बहुत सारे जब अनुम मिलते हैं तो गरम करने पता नहीं अगर में आग में गरम भी कर देंगे तब लिह भी चिपकेगा नहीं है न तो इससे क्या होता है नोल इस्टिक बर्तन बनते हैं साथियों खाना बर्तन बोनते जो चिपकते नहीं है तो हम कहते हिन से कि साथियों इनसे जो है रिए stick utensil बनते हैं, प्लस देखिए, इन ही के माध्यम से हम insulating पदार्थ का निर्मार करते हैं, यहां पर गरम होने पर, heat होने पर वह पदार्थ न गले न जले, ऐसी जगा पर जहां insulating substance का इस्तेमाल करेंगे, वहां पर भी हम teflon का ही इस्तेमाल करते हैं, फिलहाल आप जानते रहे हैं, यहां जो question बनता है कि नाची पकने वाले बरतं कैसे बनते हैं, तो teflon से बनते हैं, अब इस करम में अगर हम आगे बढ़ेंगे, तो आप यहां देखिए, थर्मो setting plastic की मैं बात करूंगा, हाला कि मैंने आपसे पहले ही कहा था, कि थर्मो setting plastic क्या होती है, तो थर्मो setting plastic जैसे plastic जो गरम करने पर मुलायम नहीं होती, यह गरम करने पर बहुत कठोर हो जाती है, जिस करण से इसको हम मंचाहे रूप में ढाल नहीं सकते हैं, तो ऐसे plastic जो गरम करने पर मुलायम नहीं होती, इनको recycle करके पुना नए पदारतों का निर्मान नहीं किया जा सकता है, अ अब बेकलाइट का जो इस्तेमाल है, देखें स्विच बोर्ड में करते हैं, अगर इसमें आगल जाती है यह बहुत टाइट हो जाता है, तो इलेक्टिक स्विच बोर्ड है, बाल्तिया है, कप वगरा है, वो बेकलाइट से ही बनते हैं, अब यहाँ पर देखेंगे सभी फिनाल है, फॉर्मल डिहाइट है, जब फिनाल को फॉर्मल डिहाइट को इन दोनों को सोडियम हाइड्रोक्षाइड के साथ गरम करते हैं, तो उनसे क्या मिलेगा, उनसे हमको मिलता है बैकलाइट, यानि कि फिनाल को फॉर्मल डिहाइट के साथ मिला कर जब सोडियम त्रिक उपकरण एत्यारी के निर्मान में किया जाता है, यह आप जानते रहें, अब इसके बाद देखिए, अगला होता है मैला माइन, देखों मैला माइन क्या है? C3S6 असाति आपका duos N6 यहाँ जो mellamine होता है आपके घरों में जो आप अपने घरों में जो first होता है first पर पतली सी aaw load क्या करते हो एक seat लगाते हो है ना जो seat होती वो पतली सी होती है आज जो first की seat होती वह अची से बनती है तो फर्स की सीट या अन्य जो समान बनते साथ इसी से बनते हैं मैला माईन के माध्यम से अलग-अलग सीट होती है तो लगाते हम लोग फर्स पे अब इसके बाद देखिए अब प्लास्टिक के बाद जो अगला महत्पून चीज है जो होता है वह रेशा है आप जानते जो रेशा होता है हमारे कपड़े जितने भी समरेशे से बनते हैं फाइबर से बनते हैं ठीक है और हम कपड़ों का हमारे जीवन में कितना इस्तेमाल सात्यों क्या देखिए बैडशीट से लेकर के पहनने वाले कपड़े से गद्दे से लेकर जाई तक कमबल तक मतलब हम उसका इस्तेमाल करते हैं यहां आप जानते हैं जो रेशा होता हो क्या होता है रेशा प्राकृतिक भी होता है रेशा कृत्रिम भी हो किसी प्राकृतिक या क्रित्रिम पदार्थों के तंतु को हम रेशा कहते हैं तंतु मतलब सात्य पतला सा उसका इकाई भाग होता है तंतु मतलब तार होता है पतला सा तार तो किसी प्राकृतिक या क्रित्रिम पदार्थों के पतले तंतु को रेशा या फाइबर कहते हैं रे वास आपका हो गया है फीलैक साफ का ओगया है सन오 हो गया है तो यह सब प्यराक्रतीक रेस्से होते हैं और एकस का ही ठीक Fall सिंथार्टिक झिसको हम बनाते हैं प्रयोक्षालाव नैला और नंक का है आर्धिक दो और एक जो जनतुओं से मिलते हैं अब अगर देखाजा जो प्राकर्तिक रेशे होते हैं उसमें सबसे पहला आपका होता है वानसपतिक रेशा जिसको हम कहते हैं प्लान्ट फाइबर यारि कुछ रेशे यहां देखेंगे जो प्राकर्तिक रेसा होता है, यह प्राकर्तिक से निरमित होता है, मुलायम और अरामदायक होता है और बहुत जल्दी सिकुर जाते हैं. जो प्राकृतिक रेशे होते हैं अब प्राकृतिक रेशे हमें कहा कहा से मिल सकते हैं यहां देखिये कॉटन साथी कापास आप देख रहे हो महराष्ट पर रिच के खुट कhiती होती है सेमल साथ यों सेमल अगर आप नहीं जानते होंगे इसको आप सर्ज करेंगे, यह जो सेमल का फूल आप देख रहे हो, सेमल का बिच बहुत बढ़ा-बढ़ा होता है, इसके बिच में काटे निकले होता है, लेकि इसका फूल जो होता है, बहुत बढ़ा-बढ़ा होता है, और बहुत सौप होता है, सेमल में बनने वाला जो तो यसको हम सनाई बोलते हैं, यह आपका इसली क्वासूं है, तो यहां पर यह सबगारी क्या है प्राक्रितिक में क्या है यह वर्थक पतीक रेसे हैं हलाकि आपके मन में जो सबसे बड़ी बात आती है वह रेसम कीट की आती है लोग समझते बस रेसम कीट ही है जो की माल बेरी के पौदे पर होता है लारवा अपने या जो अपने मुझ से जो लार्व निकालता उसी से रेसम प्राप्त होता है यह सम जानते हैं बॉम्बेक्स कुछ ऐसी ऐसी प्रजातियां होती है जो केवल उन के लिए ही पाली जाती है और भेरों के उन जो है काफी मात्रा में जिन से कंबल बनता है गद्दे बनते हैं साथियों कपड़े बनते हैं तो भेर जो होती है इनका परपज क्या होता है उन के परपज से ही इनको हम पालते हैं ठीक ना मतलब इनको जो है रेसे के परपस से ही पालते हैं इसके बाद देखिए आपका क्या है यहां पर साथ रेसम कीट हो गया आगे देखिए यहां देखिए चीरू है जंगल में रहता है जंगली जैसे भेड के ऊपर से बॉडी से हम रेसम प्राप्त करते हैं वैसे च कहते हैं कि कस्मीर में पस्मीनः अएसी बखरी होती है यहां पर देख्पारे इसको पस्मीना आएसी बखरी होथी जिससे सबसे कीमति 100 वगए-अजय क्षप है । इसके बाद देखिये में यहां पर दौस्तों यह ची आप. देख रहे हैं इसको हम लामा कहते हैं यह लामा देखो है इसको हम क्या बोलते हैं इसको लामा कहते हैं तो इस लामा से हमको उन मिलता है और यहां देखिए भेड़ है सातियों देखिए भेड़ है इससे भी हमको उन मिलता है यहां जो आप उन अभी जो आप रेशा देख रह वाले जो रेसे होते हैं, उनसे कपड़े बनते हैं, जैसे कि कुछ लोग जो अगनी समन में कारे करते हैं, आग भुझाने वाले, जो पुलिस वाले होते हैं, तो उनके कपड़े होते हैं, वो अगनी रोधी होते हैं, कैसे बनते भाई? तो वो कपड़े बनते हैं, ऐस्बेस् अग разм सोना हो तो गोल्ड से करेंगे के 1 ग्राम गोल्ड से 2 km का तारम खीष सकते हैं, आप शो सकते हैं कि 1 ग्राम सोने से लगबूर 2 km का तारम खीष सकते हैं, तो इतना पतला होता है ये खनिजरेशा, सोना है चांडी सेरामिक और एजबेस्टर्स है, ये साती हो गए खनिजरेशा, तो हमने पर लिये यहां पर देखे प्राक्रतिक रेशा और अब हम बात करेंगे आप लोगों से यहाँ पर सिंथाटिक फाइबर के बारे में तो सिंथाटिक फाइबर यानि कि जिसको हम कहते हैं प्रियोगशाला में निर्मित होने वाले रेशे तो जो संसे रेशे होते हैं सबसे पहले उनको प्रियोग आप देखिए आपके आपने देखा होगा जो क्पड़े होते हैं वो बड़े आराम्दायक होते हैं क्योंकि खादी Architect सायों,framesबनый यह हैं, candidates केमिकल बन को साथ л Алायम थे से सी। प्राकृतिक रेसे से मुलायम और आराम दायक होते हैं लिखा गया है जितना पसीना होगा उतना मज़ाएगी लेकिन साथ यह जो हम लोग कपड़े और तमाम में पहन रहे हैं तो यह सब कैसे बनते हैं सब बनते हैं यहां परियोगशाला में निर्मित होने वाले सूख जाते हैं हलके होते हैं इनमे कहले मकोडे नहीं लगते हैं और सात्यों मिंनक्षाला में असान होते तो यहां पर बिखाई दे रहे हैं मच्बूर तिकाओ धुलने में आसान होते हैं ौन? आसान और मंचाहारंग दे सकते कैसे जैसे यहां पर क्या है रियान रियान देखिए यहां पर है नाइलोन है पॉलिस्टर है एक्रिलिक है इन सब क्या बनते कपड़े बनेंगे चादर बनेंगी कालीन बनेंगी यह सब जो है इन से बनता है रियान से नाइलोन से पॉलिस्टर से और एक्रिलिक से अब सबसे पहले हम यहां बात करेंगे आप लोगों से साती हो रियान के बारे में देखो रियान को जनरली हम नाम देते हैं अर्ध कित्रिम रेशा मतलब जो रियान है वो अर्ध कित्रिम में ही आता है मतलब यह प्राकर्तिक भी यह प्राकर्तिक कैसे है क् इसमें मिला होता है सेलूलोज। तो सलूलोज के मिलने से ये प्राकरतिक बन जात구요 मतलब प्राकरतिक तो वह ही बात बात है , प्लस इसमें सोडियम हाईड्रोकसाइडD और सल्फियूरिक अमलग को भी मिलाते हैं तो सल्लोज सोडियम हाइड्रोकसाइड और सल्फियूरिक अमल के मिलने से रियान बनता है और सातियों जो रियान होता है इसको हम पुनह निर्मित कर सकते हैं तो इसको हम पुना से निर्मित कर सकते हैं, इसके माध्यम से चादर, बिस्तर और धागे बनते हैं, धागे भी रियान से बनते हैं, चादरे बनती हैं, अगर रियान को हम मिला दे काटन के साथ, रियान और कपास, तो रियान और कपास के मिलने से चादर बनती है, और रियान और उन के मिलने से गलीचाए कालिन बनता है तो जो कालीन बनता है और सुध्य आगर कोई रेसा है कृत्र रेसा तो वह नायलॉण है नाम में इसके क्या है एन वाई और एलो एन अगर इसको अलग करें दोफ अगरो इस9 यॉर्क होता है और L.O.N. से लंडन होता है तो सबसे पहले इसको New York और लंडन में बनाया गया था कहते है कि प्रत्रम कृत्रमी रेशा है ये ये पहला कृत्रमी रेशा है जिसको New York और लंडन में बनाया गया था तो नहलों को बनाने में किसका किसका का संधनित बहुलग है बहुत महत्पुर्शी जाइए पुछता है एक संधनित बहुलग होता है जिससे बनता है नायलॉन शबसे पहले कहा बनाए तो दिखा गया है आप देखो दो प्रकार का होता है एक नाइलोन 6 होता है और एक नाइलोन 6-6 होता है वरतमान समय में हम सभी के द्वारा जो सबसे अधिक मात्रा में सबसे मजबूर सबसे टिकाऊ नाइलोन इस्तिमाल हो रहा है वह है नाइलोन 6-6 बहुत ही खतरनाक इसके बारें कहाता है कि यह बहुत चमकीला होता है प्रबल प् बहुत मुलायम धुलने में आसान, इसका तार स्टील से भी मजबूत होता है, चाइनीज मांज़े के इस्तिमाल से आप देखेंगे कि बहुत सारी दुर्गटनाय हो रही है, चुकि वो ऐसा तार होता है, जल्दी तूटता नहीं है वो, जो इस सब मांज़े बनते हैं पतंग इस्तिमाल कहां कहां होगा, पहले बात देखें टायरों के धागे, जो टायर हम लोग अपनी गारियों इस्तिमाल करते हैं, टायरों में पहले महिन महिन धागे लगे होते हैं, कि दारे पर, जो धागे होते हैं वो इसी के बनते हैं, रसियां बनती से, मोजे बनते हैं, ब्र सभी नालों 6-6 से बनते हैं बहुत महत्पूर्चीज है इसके बाद लगे हाथ दे के साथ यहाँ नालों 6 दिया हुआ है अगर इसकी बात करें यहाँ पर तो देखिए नालों 6 होता है वो नालों 6-6 की अपेक्चा थोड़ा सा कमजोर होता है अगर इसके बिसेम बात करें तो कहते हैं कैप्रोलैक्टम का संगनित बहुलक है यानि कि इसका निर्मार कैप्रोलैक्टम से होता है और इसका इस्तेमाल वाहनों के गी और वाईलिन का तार, रसी और कपड़े इत्त्यादी बनाने में करते हैं यह भी हलाकी महत्वपूर्ण है लेकिन आगे जो पॉलिष्टर दिया हुआ है भाई पॉलिष्टर के कपड़े आज कल बहुत चल रहे हैं सस्ते होते हैं लोग खुब पहनते हैं इसका डेवलप्मेंट सबसे पहले इंग्लैंड में हुआ था यह अटेंप्ट प्रसलिद मतल रहे हैं साती हो पॉलिष्टर का इस्तेमाल कहां देखें क्यैप्शूल का आउरड जो होता है वहां पॉलिष्टर होता है साथी यहाँ पर देखिए इससे कपड़े बनते हैं सजरी के ताके भी इसी से बनते हैं तो बहुत सारा इसका इस्तेमाल होता है आगे देखिए दिया है प्रकार इसके कितने प्रकार होते है किसके पॉलिष्टर के तो जो पॉलिष्टर का पहला प्रकार है वह क्या है डेक्र से डेकरोन को हम कपास से मिलाएं तो जब डेकरोन और कपास बनेगा डेकरान और कपास टेडी कौड बनता है यहां बात जानते रहना, यहां पर देखे डेकरण कितना important है, इसके बाद सात्यों एक होता PET, जिसको हम कहते है polyethylene terethlet, कुछ पानी की जो बोतले होती, बहुत tight होती है, तो वह जो पानी की बोतले होती हुआ बनती है, polyethylene terethlet बनती है, जो बहुत कठोर होती है, फिर यहां पर दिया acrylene, आखिर यह क्या होता है, सात्यों जो acrylene है यह बनता है, acrylo nitrl का बहुलक होता है, और यह बिल्कुल जैसे oon नहीं होता है, तो oon तरह हलका और बहुत मुलायम होता है, जैसे oon होगा, वैसे हलका और मुलायम होता है, इसके माध्यम से, चमकदार, sweater, jacket और scarf बनता है, हलाकि यह बहुत टिकाओं नहीं होता, उन जो होता है, रांदयक होता है, इतना रांदयक होता है, इसके बाद देखिए, आगे कुछ रेसे ऐसे हैं, जो मिस्टत होते हैं, जैसे यहाँ कहला टेरी-cott, टेरी-cott है, टेरी-wool है, टेरी-silk है, cotton-fiber है, यह ऐसे रेस वह पाली-carbonate और kevlar से बनती है, वहीं देखते हैं, यह बुलेट-प्रूफ खिड़की जो बनती है, वह बनती है, लेगमेटर-ग्लास होता है, और पाली-carbonate और लक्सान होता है, ओके, इसके बाद देखिए, एक चीज और यहाँ पर महत्तुपूर्सादी, वो rubber है, रबर का पेड़ होता है, इसमें क्या होता है, रबर के पेड़ में ऐसे चीला वे लगाने के बाद ऐसे कोई बतन वहाँ पर लखा दिनीुगे, अब जो बतन होता है, उस बतन में rubber का दूध गिरता रहता है, और उस दूध में ईकठा करते हैं, और उस दूध में सल्फरव को मिल करके बलकनी करड़ करते हैं जिसके बाद्ध्यम से उस रबर को मजबूत और तन्य बनाते हैं रबर जो होता है वह हीबी है नमक ब्रिच के लैटेक्ष निके दूद से मिलता है सबसे पहले मध्य अफ्रीका में जो कांगो छेत्रा है कांगो बैसन वगरा है वही पर रबर के में मालुम पड़ा था रबर जो होता है वह आइसोप्रीन का प्राकृतिक बहु लग है रबर केром होता है तो यह बन आकर किसो तन्य और मजबूत बनाते हैं, लेकिन जो मेन बात यहां पर है, जैसे क्या है, कि जो यहां पर संसलसित रबर होता है, जिसको प्रयुषाल मेनाते हो, कैसे बनता है, तो सबसे पहले देखिए, यहां सिन्थेटिक रबर की खोश किया था किसने, चार्स गूड इयर और सात्यों कहा था कि यह नियोप्रीन या क्लोरोपीन का बहुलक है जो नियोप्रीन या क्लोरोप्रीन है यह क्रित्रिम बहुलक होता है रबर इसका क्रित्रिम बहुलक है लेकिन जो आइसोप्रीन है इसका प्राकृतिक बहुलक होता है रबर सात्यों रबर आप देखेंगे के भुठतिके के साथ हम अपने किलास कोगुस करेंगे, कोशिस रहेगी जितने भी महत्पुन टौकिक आपकी परिच्छा में आने वाले हैं, उन सब पर हम लिएसे राज को देखते हुए, समय के आप हाओ को देखते हुए, यहां जो हम लोग पढ़ रहे हैं, उसको एजे प्रीडियाप पढ़ रहे हैं, यानि कि यहां पर मैं लेखने रहा हूं, और समय की मांग भी यही है, समय इतना कम है, कि आपको यही करना पड़ेगा, मौके मिले हैं, इस मौके को हास से मत जा आप, जय हिंद।